Hello guys welcome to my YouTube channel. आप देख रहे हैं shining Star of world और मैं हूं आपके साथ विवेक। टाटा आईपीएल 2024 का मैच नंबर 42 कवर करेंगे। Punjab versus Kolkata Knight Riders के बीच में यह मैच खेला जाएगा कोलकाता के ईडन गार्डन स्टेडियम में। दोस्तों, यह मैच आज शाम साढ़े सात बजे से होगा और इस मैच के बारे में हम बात करेंगे फैंटेसी के टीम में कौन से खिलाड़ी आप सभी के लिए बेहतरीन होने वाले हैं, टर्म प्लेयर कौन से होंगे इस मैच के और इस ग्राउंड का पिच रिपोर्ट बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो का अंत तक बने रहेगा, वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। दोस्तों, अगर आप सभी फैंटेसी में अच्छी खासी लॉस में होंगे तो आप सभी के लिए मैं अस्सी परसेंट गारंटी के साथ अपनी स्मॉल लीग की टीम देता हूं। आप सभी मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram चैनल है और वहां पर मैं अपनी फाइनल टीम भेजता हूं टॉस होने के बाद, तो आप सभी वहां से जाकर देख सकते हैं टीम को। और दोस्तों, आप सबसे पहले बात करते हैं ईडन गार्डन की पिच रिपोर्ट। ईडन गार्डन की पिच रिपोर्ट दोस्तों, यहाँ की बैटिंग एवरेज स्कोर सत्तर, एक सौ सत्तर रन है और दोस्तों इस ग्राउंड की आउटफील्ड बहुत तेज़ होती है और यहाँ पे विकेट बॉलिंग टाइप देखिए तो दोस्तों न्यूट्रल है। यहाँ पे स्पिनर्स और फास्टर्स दोनों भी कभी भी ग्राउंड मतलब कि कभी भी मैच में आ सकते हैं, कभी भी कम कर सकते हैं। तो दोनों को आप सभी रखिएगा, स्पिनर्स और पेसर्स को। और आज सभी को मैं बता दूं कि आज का मेरा एक प्रेडिक्शन है, हर्षित राणा और Mitchell Starc first inning bowling करते समय बेहतरीन होंगे और विकेट लेने वाले हैं। दो दो विकेट कम से कम लेंगे ये, मुझे ऐसा लगता है ये दोनों मिलके चार से पाँच विकेट लेंगे ये। इतना मेरा, ये मेरा प्रेडिक्शन है। और दोस्तों इस ग्राउंड पे आउटफील्ड बड़ा तेज़ होता है दोस्तों, यहाँ पे चक्के छक्के चौकों की बहुत बरसात होती है, तो आप सभी इस ग्राउंड में बैट्समैन को भी ज़्यादा रखिएगा। और आप सभी को बता दूं कि यहाँ पर फर्स्ट इनिंग बैटिंग करते समय सैंतीस बार मुकाबले जीते गए हैं और सेकेंड इनिंग बैटिंग करते समय तिरपन बार जीते गए हैं। और ये इंडिया का सबसे सेकंड बड़ा स्टेडियम स्टेडियम है, ये इंडिया का सेकंड बड़ा स्टेडियम है। ये बहुत बेहतरीन स्टेडियम है, खूबसूरत सा स्टेडियम है कोलकाता में। तो दोस्तों आप सभी को बता दूं कि मेरे ड्रीम इलेवन टीम में आज कैप्टन सुनील नारायण है और वाइस कैप्टन सैम करन है। तो दोस्तों आप सभी <clears throat> मेरे ड्रीम इलेवन टीम को अभी देख सकते हैं स्क्रीन पे। और मैं अच्छी खासी विनिंग कर रहा हूँ। कल बेंगलोर और हैदराबाद के बीच में जो मैच हुआ था उसमें मैं ट्रेविस हेड को बाहर कर दिया था। मुझे पता लग ही रहा था कि ट्रेविस हेड कुछ करेंगे नहीं और उनको मैं बाहर किया था। बहुत बेहतरीन अच्छा लगा मेरे को बहुत जीत कर। दोस्तों मैं अच्छी खासी रोज़ जीतता हूँ, तो आपसे भी, भी अच्छी खासी जीतिए और आपसे भी, भी मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कीजिए अच्छे से। और मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे Telegram चैनल है, आप सभी वहाँ से आसानी से ज्वाइन हो सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों एक बेहतरीन वीडियो में ऐसा ही।